अब आप देखें सिर्फ ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल गिवन है कैपिटल इंट्रिज गिवन है और ड्रॉइंग गिवन है और हमें निकालना किया है भई हमें निकालना है प्रॉफिट फॉर दे यह यहां पर कैसे आएगा रिवर्ट्स वर्किंग वाला क्विश्टन इस सिंगल इंट्री यहां देखें जब आप बैलन्स शीट बनाते हैं स्टेट्मेंट फाइनशल पोजिशन तो वाँ बैलन्स शीट में एक फॉर्मैट होता है जब हम फाइन्स बाई पहले लिखते थे फाइन्स बाई नहीं इंवेस्मेंट करूँ एडिशनल इंवेस्मेंट तो मेरा कैपिटल क्या हो जाता है बढ़ जाता है एड कर दें इसमें एडिशनल इंवेस्मेंट अगर बिजनस में और पैसा में इंवेस्ट करूँ फिर लेस कर देंगे इसमें से क्या है एक और चीज़ आइड करते है और और फाइनल आंसर जो आजाता है वो आजाता है closing capital, यह है closing capital, तो यह reconciliation है capital कैसे calculate होता है business में, अब अब अगर इस question में देखें मेरे बाई कि opening capital already given है कितना है 58,000, यह आगिया opening capital 58,000, फिर इसमें add करते है additional investment बता रहे है capital introduced कितना है 15,000, यह additional investment है, फिर मुझे बता है profit given है, नहीं profit given नहीं है, profit unknown है, उसको X कर दें, फिर less करते हैं, इसमें से क्या चीज़, drawings, drawings कितनी है, 8,500, तो drawings को minus कर दें, फिर end में हमें क्या चीज़ चाहिए, closing capital हमें, दिया हुआ है already यहाँ पे, कितना closing capital दिया है अगर आप देखें सवाल में, दिया है 82,500, अब यह सारी चीज़े दीवे हैं, और अब हमें क्या निकालना है, profit for the year निकालना है, कैसे निकलेगा भई profit for the year, अब हम reverse working करेंगे, नॉर्मली तो क्या होता है, opening capital में additional investment वैसे rare है, लेकिन अगर होती है तो उसको add करते हैं, अगर drawing होती है, minus करते है, profit होता है, add करते है, loss होता है, minus करते है, क्या आ answer आ रहा है, तो answer मैंने calculate किया हो आ रहा है, 18,000, reverse working करना है और answer आ रहा है positive में, 18,000 तो answer है B, भाई देखें, अगर ये 18,000 आपको given होता है, तो इसको आप चेक भी कर सकते है, mathematically ये सही है नहीं, opening capital था 58, prediction investment एड़ करते हैं, फिर profit भी एड़ करते, फिर drawing minus करते हैं, तो closing capital इतन आना चाहिए, तो अब देखें, ये वैसे तो कफी आसान है calculation, इसकी logic भी समझ लें, logic है मेरे बाई, year end पे हमारे पा capital कितना है बाई, 82,500, मैंने इतनी drawing किये साल 85,000 की, अगर ये drawing ना करता, तो बताओ, capital बढ़ जाता है, कम हो जाता, अगर मैं drawing ना करता, तो मेरा capital बढ़ तो दोनों को add कर लिया, ये आ रहा है, 91,000, फिर इस साल मैंने पैसा invest किया, 15,000 तो 15,000 माइनस कर दे, क्यों, क्योंकि मैंने कमाया नहीं है, मैंने खुद invest किया, और साल के शुरू में already कितना पढ़ वा था capital 58, इस साल capital बढ़ रहा है, कितने से 18,000 से, ये जो capital बढ़ रहा ह ये कैसे बढ़ रहा है, ये जादू नहीं है, ये आपका क्या हो गया भाई, ये आपने profit कमाया, इस किया से capital बढ़ रहा है, तो answer है,